NARNINGH JAYANTI VRAT. ये व्रत वैशाख शुक्ल के चतुर्दशी को किया जाता है। इसमें प्रदोष यानी अपनी चतुर्थी लेनी चाहिए। यदि दो दिन ऐसी चतुर्थी हो अथवा दोनों ही दिन न हो तो भी मदन तिथि त्रयोदशी का संसर्ग बचाने के विचार से दूसरे दिन की ही उपवास करना चाहिए। यह अवश्य स्मरण रहे कि देवयोग अथवा सौभाग्यवश किसी दिन पूर्वविदा में शनि, स्वाति, सिद्धि और बनिज का संयोग हो तो उसी दिन व्रत करना चाहिए। व्रत के दिन प्रातःकाल में सूर्यादि को व्रत करने की भावना निवेदन करके तांबे के पात्र में जल लें और नरसिंह देव देवेश तव जन्मदिने शुभे उपवासम करिष्यामि सर्वभोग विवर्जित इस मंत्र से संकल्प करके मध्याह्न के समय नदी आदि पर जाकर क्रमशः तिल, गोम्य अमृत और आंवले मल कर पृथक पृथक चार बार स्नान करें। इसके बाद शुद्ध स्नान करके वही नित्य कृत्य करें। फिर घर आकर क्रोध, लोभ, मोह, मिथ्या भाषण, कुसंग और पापाचार आदि का सर्वथा त्याग करके ब्रह्मचर्य सहित उपवास करें। सायंकाल में एक देवी वेदी पर अष्टदल बनाकर उस पर सिंह, नरसिंह और लक्ष्मी की सोने की मूर्ति स्थापित करके वेद मंत्रों से प्राण प्रतिष्ठा पूर्वक उनका षोडशोपचार से अथवा पौराणिक मंत्रों से पंचोपचार से पूजन करें। रात्रि में गायन, वादन, पुराण श्रवण या हरि संकीर्तन से जागरण करें। दूसरे दिन फिर पूजन करें और ब्राह्मणों को भोजन बनाकर सब जनों सहित स्वयं भोजन करें। इस प्रकार प्रतिवर्ष करते रहने से नरसिंह भगवान उसकी सब जगह रक्षा करते हैं और अच्छे धन धान्य देते हैं। नरसिंह पुराण में इस व्रत की कथा है, उसका सारांश ये है। जब हिरण्यकशिपु का संहार करके नरसिंह भगवान कुछ शांत हुए तब प्रहलाद जी ने पूछा कि भगवान, अन्य भक्तों की अपेक्षा मेरे प्रति आपका अधिक स्नेह होने का क्या कारण है?
तब भगवान ने कहा कि पूर्व जन्म में तू विद्याहीन, आचारहीन वासुदेव नाम का ब्राह्मण था। एक बार मेरे व्रत के दिन वैशाख शुक्ल चतुर्दशी को विशेष कारणवश तूने न जल पिया, न भोजन किया, न सोया और ब्रह्मचर्य से रहा। इस प्रकार स्वतः सिद्ध उपवास और जागरण हो जाने के प्रभाव से तू भक्तराज प्रहलाद हुआ। सभी प्रकार के व्रतों की और अठारह पुराणों की जानकारी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें तो जो और लोगों को भी इसका लाभ मिले।